इस देश को अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद कराने के लिए हर वर्ग और समुदाय के लोगों ने कुर्बानी दी। पुरुषों के साथ महिलाओं ने भी बड़ी तादाद में ब्रिटिश साम्राज्य को चुनौती दी, लेकिन उनमें कई ऐसे गुमनाम आज़ादी के सिपाही हैं जिनकी शायद ही कोई चर्चा होती है। उन्हीं में से एक नाम है वीर महिला का खिताब पाने वाली kalpana dutta का, जिन्होंने भारत की आज़ादी में वेश बदलकर अंग्रेजों का मुकाबला किया। kalpana dutta का जन्म 27 जुलाई 1913 को बंगाल प्रांत में चटगांव जिले के गांव श्रीपुर में हुआ था। इनके पिता विनोद बिहारी दत्त एक सरकारी कर्मचारी थे। कल्पना ने चटगांव से अपनी मैट्रिक की परीक्षा पास की और 1929 में कलकत्ता चली गईं और विज्ञान की पढ़ाई करने के लिए बेथ्यून कॉलेज में एडमिशन ले लिया। यहाँ उन्होंने बीएससी में दाखिला लिया और क्रांतिकारियों की कहानियां पढ़ने लगी। इन कहानियों ने उन पर गहरा प्रभाव डाला। वह महिला छात्र संघ से जुड़ गईं, जो एक अर्ध क्रांतिकारी संगठन था जिसमें बीना दास और प्रीति लता बाड़ेदार भी सक्रिय सदस्य थी और खुद भी क्रांतिकारी कामों में रुचि लेने लगी। kalpana dutta प्रसिद्ध क्रांतिकारी सूर्य सेन की इंडियन रिपब्लिकन आर्मी से जुड़ी। सूर्य सेन को मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है। उनके संगठन इंडियन रिपब्लिकन आर्मी से जुड़कर इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। 1930 में इस दल ने चटगांव शस्त्रागार लूटा। अंग्रेजों की नजर में आने पर कल्पना को पढ़ाई छोड़कर चटगांव आना पड़ा और यहीं से इस दल के संपर्क में रही। उनके साथ के कई क्रांतिकारी गिरफ्तार कर लिए गए। kalpana dutta वेश बदलकर कलकत्ता से विस्फोटक सामग्री ले जाने लगी और संगठन के लोगों को विस्फोटक सामग्री और हथियार पहुंचाने लगी। इन्होंने अपने साथियों को आजाद कराने का प्लान बनाया, जिसके तहत जेल की दीवार को बम से उड़ाने की योजना बनाई गई थी, लेकिन पुलिस को योजना का पता चल गया। वो वेश बदल कर घूमती फिर रही थी, लेकिन पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। हालांकि अभियोग सिद्ध न होने पर उन्हें छोड़ दिया गया। पुलिस ने उनके घर पर पहरा लगा दिया, लेकिन वह आंखों में धूल झोंक कर भाग गईं। सूर्य सेन को पुलिस ने गिरफ्तार किया और 1933 में कल्पना भी गिरफ्तार हो गई। क्रांतिकारियों पर मुकदमा चला और 1934 में सूर्य सेन को फांसी और kalpana dutta को आजीवन कारावास की सजा हो गई। 1937 में जब पहली बार प्रदेशों में भारतीय मंत्रिमंडल बने, तब महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर आदि के विशेष प्रयत्नों से उन्नीस सौ उनतालीस में कल्पना जेल से रिहा हो गई। जेल से रिहा होने के बाद इन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई पूरी की। kalpana dutta ने 1940 में कलकत्ता विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की और इसके बाद राजनीति में कदम रखा और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़ गईं। जेल में रहते हुए उनकी कई कम्युनिस्ट नेताओं से मुलाकात हुई थी। उन्होंने मार्क्सवादी विचारों को भी पढ़ा था। वो उनके विचारों से काफी प्रभावित हुई। kalpana dutta ने 1943 भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव पूरन चंद जोशी के साथ शादी कर ली और वह kalpana dutta से कल्पना जोशी बन गईं। उनके दो बेटे थे, चांद और सूरज। उन्होंने बंगाल अकाल और बंगाल विभाजन के दौरान एक राहत कार्यकर्ता के रूप में कार्य किया। आगे 1943 में ही बंगाल के विधानसभा चुनाव में पार्टी ने कल्पना को अपना उम्मीदवार बनाया, लेकिन वो चुनाव जीतने में असफल रही। आगे कुछ मतभेदों के चलते इन्होंने अपने पति से अलग रहने का फैसला किया और बंगाल से दिल्ली आ गईं और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी से इस्तीफा देकर राजनीति से खुद को अलग कर लिया। बाद में कल्पना ने चटगांव लूट पर आधारित बंगाली में अपनी आत्मकथा भी लिखी।
जिसका अंग्रेजी में अनुवाद अरुण बोस और निखिल चक्रवर्ती ने किया था। kalpana dutta ने 8 फरवरी उन्नीस सौ पचानवे में इस दुनिया से अलविदा कह दिया। देश ने एक जाबाज महिला को खो दिया था। कल्पना पर एक किताब डू एंड डाई चटगांव विद्रोह लिखी गई। साल उन्नीस सौ उन्यासी में kalpana dutta की बहादुरी और आजादी में दिए गए योगदान को देखते हुए पुणे में वीर महिला के खिताब से सम्मानित किया गया। 2010 में हिंदी फिल्म खेले हम जी जान से में दीपिका पादुकोण ने kalpana dutta की भूमिका निभाई और अभिषेक बच्चन ने सूर्य सेन की, जो चटगांव शस्त्रागार छापे और उसके परिणामों पर आधारित थी।